चयनिका हूँ, मैं नारी अत्याचार विरोधी मंच और लेबिया की मेंबर हूँ और मैं यहाँ पर थोड़ा सा इस कैंपेन के मकसद के पीछे ये कैंपेन क्यों सोचा गया, कैसे सोचा गया और ये क्या करने की मंशा रखता है, इसके बारे में आपके साथ बांटना चाहती हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मुझे कैंपेन के बारे में ज़्यादा पता है, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ बैठे हर व्यक्ति इस कैंपेन का हिस्सा है, लेकिन सिर्फ एक याद ताज़ा करने के लिए कि हम ये क्यों कर रहे हैं और किस तरीके से करने का सोच रहे हैं। Bombay, Bombay, Mumbai, जिस भी नाम से हम इसको सोचना चाहें, छोटे सात टापुओं से शुरू होकर ये शहर जो आज हम जानते हैं, रफ्तार से भरा शहर, ये बनता गया। बदलाव शायद इस शहर का और हर शहर का एक नया एक नाम होता है, एक तरीका होता है। कभी शहर थमते नहीं, शहर हमेशा बदलते रहते हैं। यह शहर खास करके बहुत सारे लोगों की मेहनत से, पसीने से, बहुत सारे लोगों के सपनों से बना है और इस शहर में मेरे जैसे बहुत सारे लोग हर जगह से आए हैं और उन्होंने इसको अपना घर माना है, इसको अपना अपनी जगह माना है और इसको अपना अपना शहर माना है। इस शहर में कई हम हर, हर किसी के शहर को देखने का अंदाज अलग हो सकता है, हर किसी के लिए शहर की शुरुआत एक अलग बिंदु हो सकती है। इतिहास हम सब अपने अपने तरीके से अपने शहर, अपने इतिहास को इस शहर के इतिहास के साथ जोड़कर सोचते हैं और उन्होंने इसको अपना घर माना है, इसको अपना अपनी जगह माना है और इसको अपना अपना शहर माना है। इस शहर में कई हम हर, हर किसी के शहर को देखने का अंदाज अलग हो सकता है, हर किसी के लिए शहर की शुरुआत एक अलग बिंदु हो सकती है। इतिहास हम सब अपने अपने तरीके से अपने शहर, अपने इतिहास को इस शहर के इतिहास के साथ जोड़कर सोचते हैं। बार बार ऐसे मौके आए हैं जिन्होंने इस शहर को एक जिन्होंने एक छाप छोड़ी है शहर के ऊपर और यहाँ मौजूद हम लोगों में से कईयों के लिए बयानवे तिरानवे एक ऐसा मकाम था जिसने एक बहुत ही गहरी छाप हमारे दिल पर, हमारे शहर पर, हम सब की जिंदगियों पर छोड़ा है। कहीं उस उस बदलाव को बयानवे तिरानवे के हिंसा ने जो किया उसको एक तरह से याद करना यह हम सब के लिए जरूरी है। हम सब मानते हैं ये करना जरूरी है और हम ये करते आ रहे हैं। यहाँ बैठे हर इंसान जो समाज में बदलाव, समाज में एक ऐसा समाज बने जो सबके लिए हो, एक ऐसा समाज बने जो हाशिए में जो लोग हैं उनके लिए बने।
ऐसे समाज की संकल्पना हम सब करते रहे हैं और उसके प्रति हम लोग लगातार काम करते रहे हैं। ये कैंपेन हमारे कामों का एक टप्पा है। आज से शुरू नहीं हुआ कैंपेन, आज खत्म ही नहीं होगा, इस महीने में भी चालू रहेगा, आगे भी चालू रहेगा, पहले से चल रहा है। तो ये जो हम सारे लोग हैं जो बदलाव में मानते हैं, जो मानते हैं कि ये शहर सबका है, जो चाहते हैं कि ये शहर ऐसा बने कि इसमें हर कोई के लिए जगह हो, हर कोई के लिए, हर कोई का ये शहर हो, ऐसे सारे लोगों के लिए बानवे तिरानवे अपना एक हादसा था जिसने हमारी इस हमारे जो कदम थे, जो आगे की तरफ बढ़ रहे थे, उनको थोड़ा सा थाम दिया, उनको थोड़ा सा अटका दिया। शायद हमारे रास्ते थोड़े से हमको बदलने पड़े, शायद नए सिरे से हमको सोचने पर मजबूर किया। जब हमने इस कैंपेन के बारे में सोचना शुरू किया, लोग हमसे पूछने लगे और हम जा, हम जाके students के साथ बात कर रहे थे, हमसे पूछा गया कि क्यों क्यों हम याद करना चाहते हैं, बीस साल पुरानी बात याद करना आज क्यों जरूरी है। और शायद वो एक अलग एक अलग सा नाम बन गया इस कैंपेन का कि याद रखना क्यों जरूरी है। तो why remember, इस तरीके से हम लोग इस कैंपेन को भी कह रहे हैं, क्योंकि याद रखना यह अपने आप में बेहद जरूरी है। परसों पुष्पा भावे ने और असगर अली इंजीनियर, जस्टिस सुरेश, इन सबों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह बात बहुत जोर से रखी कि हमें याद रखना इसलिए जरूरी है कि हम भूल नहीं सकते। हम जब बात कर रहे थे इस कैंपेन की, आज भी आज भी Bombay शहर की ऐसी जगहें हैं जहां हम जाने से कांपते हैं, जो हमारे लिए एक याद दिलाती है जो कभी भूली नहीं जा सकती। तो भूलना संभव नहीं, इसलिए याद रखते हैं। लेकिन याद रखना इसलिए भी जरूरी है कि फिर से ये ना हो, फिर से जो एक बार हम सब पर बीत चुकी उससे हम कैसे सजग रहे, वो कैसे ना होने दे। ये समझने के लिए इतिहास को नकारना जरूरी नहीं है, इतिहास के रास्ते पहचानना जरूरी है। और एक बात जो कही गई थी कि हम इसलिए नहीं याद कर रहे कि हमें कोई बदला चाहिए, हम बदला नहीं चाहते, लेकिन हम न्याय जरूर चाहते हैं, क्योंकि न्याय के बगैर शांति हो नहीं सकती। आज जो हमें नजर आ रहा है वो एक तरह की शांति दिखती है। हम लोग जरूर एक दूसरे के साथ बात करते हैं, हम लोग जरूर साथ साथ में काम करते हैं, लेकिन एक अलगाव जो हमारे बीच में है वो भूला नहीं जा सकता। जो जो अन्याय लोगों के साथ हुआ, जिसके बारे में हम और आज बात करेंगे, वो अन्याय को नकारना यह सबसे बड़ी गलती है। न्याय दिलवाना, न्याय के लिए लड़ते रहना, न्याय के लिए लगे रहना, यह शायद शांति का पहला कदम है और वो इस कैंपेन उसके लिए जरूरी है कि हम याद रखें। दूसरा याद रखने के लिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि बानवे तिरानवे में कुछ हुआ, उससे संबंधित केसेस को लेकर कुछ हुआ, सिर्फ जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ इस तक सीमित नहीं है, इम्पैक्ट बहुत सारी चीजों पर दिखता है। और जैसे जैसे हम लोग बात करते गए, जैसे जैसे एक ग्रुप मिलता गया, पहली मीटिंग मुझे लगता है दो दो जुलाई को हुई थी जब काफी सारे लोग आए थे, और तब से कारवां बढ़ता जा रहा है, लोग बढ़ते जा रहे हैं, organisations जुड़ रही हैं, व्यक्ति जुड़ रहे हैं, और मुझे नहीं लगता कि आज खत्म हो रहा है, लोग बढ़ते जाएंगे, इस उम्मीद के साथ ये कैंपेन चल रही है। तब से हम लोगों ने जो बातचीत करी उसमें हमें लगता है कि दो तीन चीजें एकदम सामने उठकर आ रही थी। एक तो कि ऐसा नहीं है कि ये शहर घेटोआइज नहीं था, इस शहर में समुदाय समुदाय के लोग अलग अलग रहते हैं, ये आज के लिए नई बात नहीं है। लेकिन जिस तरीके से बानवे तिरानवे के बाद एक दरार पड़ी, जिस तरीके से लोगों को जबरदस्ती जगह छोड़कर दूसरी जगह जाना पड़ा, इस तरीके का घेटोआइजेशन हम पर क्या असर करता है, ये पहचानना, ये समझना और उसके आसार आज तक क्या नजर आते हैं ये याद रखना, ये जरूरी लगता है। दूसरा कि ऐसा लग रहा है कि कुछ शक्तियों को, जो राइट विंग शक्तियां हैं, खास करके shiv sena, भाजपा, ये shiv sena और मनसे इस शहर में उनको जिस तरीके से अपने आप की बात करने की, अपने आप की हठ दिखाने की, अपने मनमर्जी से चलने की आजादी मिल पाई है, वो शायद इसलिए है कि बानवे तिरानवे में उनको रोका नहीं गया, उससे पहले उन्नीस सौ साठ से उनको रोका नहीं गया। इसके लिए जिम्मेदार जो भी सत्ताधीन सरकार है वो है। तो ये ये जो बढ़ती हुई राइट विंग हमारे बीच में है, हिंसा को एक तरह से खुलेआम जगह हमारे बीच में मिली हुई है, ये आज भी जो दस साल पहले शहर में आए हैं, पंद्रह साल शहर पहले शहर में आए हैं, हर किसी की जिंदगी पर इसका एक इम्पैक्ट है। और इसीलिए हमें लगता है कि बानवे तिरानवे और इस जैसे अनेक जो भी इंसिडेंट्स होते हैं उनको याद रखना बहुत जरूरी है। और तीसरी बात कि जब आप बदलाव की बात कर रहे हैं, आप एक खुलेपन की बात कर रहे हैं, एक्सप्रेशन, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात कर रहे हैं, अपनी बात कहने की जगह पाने की बात कर रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि वो जगह सिकुड़ती जा रही है। हमें सड़कों पर जगह नहीं है अपनी आवाज उठाने के लिए, हमें कहीं भी जगह नहीं है, मतलब इट्स एक रियलिटी में जगह नहीं है। हमें कहा जाता है कि आजाद मैदान में बैठकर आप protest करो और कोई सड़क आपके लिए नहीं है। और दूसरा, अगर हम कहीं कहें तो जैसे फेसबुक पर अगर लोगों ने कहा कोई जगह नहीं ली, फेसबुक पर एक मत व्यक्त किया तो उसके लिए भी जगह नहीं है। तो हमारे दिमाग से भी, हमारे मुंह से और हमारे सड़कों पर हर जगह हमारी जगह छीनी जा रही है।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग बोलना बंद हो गए। हम बोलते आ रहे हैं और आज यहाँ जितने लोग उपस्थित हैं वो ये जाहिर करते हैं कि हर किसी के दिल में इन चीजों के बारे में सख्त सख्त नफरत है और इसीलिए हम सब यहाँ पर हैं ताकि हम ये जो हमारी बात है कि हमें अपनी बात कहने की आज़ादी होनी चाहिए, हमें हिंसा मुक्त एक समाज जीने की आज़ादी होनी चाहिए, ये समाज ऐसा होना चाहिए जो हर किसी के लिए हो और ये समाज ऐसा होना चाहिए जिसमें न्याय और शांति सबसे आगे हो। इस तरह के बदलाव की, इस तरह के शहर के हम सबका सपना है और वो सपना हम कैसे साकार करें इसके बारे में याद करने के लिए और बातचीत करने के लिए यह कैंपेन है। इस कैंपेन में बहुत सारे लोग जुड़े हैं। मैं नाम कहना चाहूंगी कितने organisations हैं। Awaaz Niswan, Akshara, Centre for Study of Society and Secularism, Citizens for Peace and Justice, Communalism Combat, Forum Against Oppression of Women, Justice and Peace for All, Jogeshwari Vikas Manch, Justice and Peace Commission, Lesbians and Bisexuals in Action, Lok Naach Sangathan, Majlis, Muktiyam Lok Sanskritik Sangathan, M Y A, National Streets for Performing Arts, Nirbhay Bano Andolan, Rahe Haq, Republican Panthers, Seher, Tata Institute of Social Sciences, Vacha, Women's Research and Action Group और युवा, और बहुत सारे बहुत सारे individuals जो शायद इस इन organisations में नहीं है लेकिन जो अपने अपने तरीके से काम कर रहे हैं। हमारा, जैसे मैंने कहा, कैंपेन आज शुरू नहीं हो रहा, ये एक बड़ा इवेंट है जिसमें हम सब इकट्ठे आए हैं, लेकिन जब से हमने बातचीत शुरू की तब से कैंपेन शुरू हो गया है। और मैं दो तीन चीजें बताना चाहती हूँ जो की गई है और जो आज यहाँ नजर भी आ रही है। एक, सबसे पहले बस्तियों में जाकर लोगों से बात करना। ये ये एक काम कुछ लोगों ने शुरू किया जोगेश्वरी की बस्ती में, बांद्रा की बस्ती में, मुंब्रा की बस्ती में, और ये ऐसा लगता है कि अभी शांति है, हमको क्या बानवे तिरानवे की बात करना है या किस मुद्दे पर हमको बात करना है। ये जैसे हम बात करते गए, फिर एक आर्ट वर्कशॉप की गई जिसका जो बना है उस आर्ट वर्कशॉप में वो यहाँ दीवारों पर लगा है, जिसमें लोगों ने ये तय किया कि वो अपना शहर कैसा चाहते हैं, वो शहर किस नजर से देखना चाहते हैं, शहर की उनकी क्या कल्पना है, इसके बारे में वो चित्र बनाएंगे और वो चित्र यहाँ आज हमारे सबके सामने डिस्प्ले है। वैसे ही हमने T I S S के students के साथ बात करी थी। students जो शायद मतलब जो इस शहर में थे नहीं या जो थे तब भी बहुत छोटे थे बानवे तिरानवे के समय, उन्होंने इस मुद्दे को लेकर, मेमोरी को लेकर, मेमोरी को मिटा देने के मतलब को लेकर और हिंसा को लेकर उन्होंने फिल्म्स बनाई है। छह फिल्म्स बनी है, पांच स्टूडेंट्स की, एक फैकल्टी की, जिसमें से एक फिल्म का एक हिस्सा हम आज आपको दिखाएंगे, एक छोटा हिस्सा, लेकिन ये सारी फिल्म सोलह तारीख को टी I S S में रिलीज होने वाली है। और सबसे अनुरोध है कि जहां भी इन फिल्म्स की स्क्रीनिंग कर सके, जहां भी इन फिल्म्स को ले जा सके, जरूर ले जाएं, क्योंकि ये एक यंग लोग आज हमारे बीच में कैसे इसको सोचते हैं, इसके बारे में ये फिल्में हैं। वो लोग एक स्टूडेंट सेमिनार भी करने जा रहे हैं जो सत्रह और अठारह तारीख को है, जो इसी थीम के ऊपर है। इसके अलावा बहुत सारे कम्युनिटीज में, बहुत सारे कॉलेजेस में, बहुत सारे कॉलेज कैंपसेस में अलग अलग किस्म से प्रोग्राम अभी तक सोचे जा रहे हैं। कोई भी तयशुदा नहीं, जितने कैंपेन्स लोग शुरू करना चाहें और जितनी जगहों पर काम करना चाहें, मुझे लगता है हर किसी के लिए जगह है और हर, हर किसी के लिए समय है। तीन सेमिनार्स, एक स्टूडेंट सेमिनार के अलावा दो और सेमिनार होने वाले हैं। एक जो मास क्राइम्स और जो इम्प्यूनिटी, अगर आपको जस्टिस नहीं मिलता है तो उसका समाज के ऊपर क्या असर पड़ता है, इसके ऊपर है। उसके साथ ही एक पब्लिक मीटिंग है, ये दो तारीख को है। और फिर बारह तारीख को हिंसा और जस्टिस, इनको हम एक मास क्राइम्स और जस्टिस, इनको हम एक जेंडर पर्सपेक्टिव से कैसे देखते हैं, इसके बारे में एक सेमिनार होगा। तो ये ये और आखिरी में जो हम मतलब एक तरह से अंत भी कह रहे हैं और एक टप्पा खत्म होगा हमारे कैंपेन का तेरह जनवरी को। उस दिन शुभा मुदगल, अनीश प्रधान, आ, ये दोनों अपना कार्यक्रम पेश करेंगे सेंट जेवियर्स कॉलेज में। ये सारा आप लोगों के पास ये इंफॉर्मेशन आती रहेगी, नहीं तो आजकल ब्लॉग के ऊपर बहुत लिखा गया है, ईमेल के ऊपर है। प्लीज जानकारी लीजिए और जानकारी और आगे पहुंचाइए। अंत में मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि ये ये कैंपेन हम सबका है। ये कैंपेन जितना जोर से हम आवाज करेंगे उसके लिए है, हमारी आवाज और बुलंद करने के लिए है और हमारी आवाज को हर किसी तक पहुंचाने के लिए है। इस कैंपेन का एक बड़ा हिस्सा चर्चा से जुड़ा हुआ है। हम चाहते हैं कि बातचीत हो, हमें लगता है बहस, चर्चा, बातचीत ये बहुत आवश्यक है। अगर हमें एक समाज चाहिए जिसमें न्याय हो तो उसमें बहस होना बहुत जरूरी है। अपने मत हम रख सकते हैं, लेकिन हमको एक बातचीत का जरिया होना बहुत जरूरी है। तो हमारा मेन मकसद ये है कि हम लोगों से बात करें, लोगों तक अपनी बात पहुंचाएं, लीफलेटिंग के जरिए या कम्युनिटीज और कॉलेजेस में प्रोग्राम के जरिए। आज के प्रोग्राम में जो हमने सोचा है उसमें एक प्रोग्राम है, कल्चरल प्रोग्राम है, जिसमें Bombay शहर को लेकर और इन मुद्दों को लेकर।